Back to our YouTube channel medical and nurses hub. मेरा नाम है कीर्ति और आज हम बात करेंगे फैमिली प्लानिंग मेथड्स और कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स के बारे में, जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम में स्पेशली MP NHM CHO exam में 5 से 10 नंबर के MCQs तक आएंगे as compare to previous syllabus हम देखें, क्योंकि अभी MP NHM ने CHO का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसका ऑफिशियल सिलेबस अपडेट नहीं किया है। तो जो प्रीवियस सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यदि हम चलें तो 5 नंबर का है जो फैमिली प्लानिंग मेथड्स में से आपको क्वेश्चन आने वाले हैं। तो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं आपके पर्टिकुलर सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज लिए गए हैं। तो फैमिली प्लानिंग मेथड्स भी एक पॉइंट है जो कि यहाँ पे लिया गया है। तो यहाँ पर जितने क्वेश्चन ऐड किए गए हैं, कुछ प्रीवियस एग्जाम में आए क्वेश्चन है, कुछ रिसेंट में न्यू अपडेटेड क्वेश्चन है जो कि आपके अपकमिंग एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं। जो सीरीज़ चल रही हैं उनको भी कंटिन्यू किया जाएगा, क्योंकि जो अलग अलग स्टेट में एग्ज़ाम है उनके लिए MP NHM के लिए भी, और जो स्पेसिफिक टॉपिक रहेगा आपके जो सिलेबस के अकॉर्डिंग टॉपिक रहेगा वो भी यहाँ पे स्पेसिफिक वीडियो के थ्रू, क्लास के थ्रू आपको पढ़ाया जाएगा। ऑफिशियल ऐप अपडेट कर दी गई है प्ले स्टोर में, तो आप लोग प्लीज़ जाके डाउनलोड कीजिए, सब्सक्रिप्शन लीजिए, क्विज खेलिए एंड जो भी आपके रिव्यू हैं वो सभी चीज़ें आप वहाँ पे दे सकते हैं। तो प्लीज़ ऐप को डाउनलोड कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर फैमिली प्लानिंग मेथड्स के पहले मैंने कल आपको एक क्वेश्चन दिया था, लास्ट क्लास में क्वेश्चन था, copper T 380A IUD should be replaced once in a. तो कॉपर T 380A कब रिप्लेस की जाती है? ऑप्शन में था 4 साल, 6 साल, 8 साल या फिर 10 साल। तो ऑलमोस्ट सभी लोगों ने है जो इसका राइट आंसर दिया है 10 साल, 10 ईयर्स है जो in every 10 years copper T 380A को रिप्लेस किया जाता है। आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, IUD Mirena release levonorgestrel for how many years. तो जो मिरेना है जो कि एक हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है, तो जो मिरेना है इंट्रा यूट्राइन डिवाइस जो लेवोनोजेस्ट्रॉल हार्मोन को रिलीज़ करती है, तो ये कितने साल तक करेगी? ऑप्शन में 3 इयर्स, 5 इयर्स, 7 इयर्स या फिर 10 इयर्स। तो मिरेना का पूछा है कि इसका जो केमिकल कंपोनेंट जो हार्मोन्स क्या है वो है लेवोनोजेस्ट्रॉल, और ये कितने टाइम तक है जो रिलीज़ करेगी, तो ये करती है 5 साल तक। इनकेस यहाँ पर आप आफ्टर that 5 year तक भी इसको 5 साल के पहले है जो क्या करवाना चाहते हैं, रिप्लेस करना चाहते हैं, आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं तो इसको निकलवा सकते हैं। बट यदि इसका ड्यूरेशन पूछते हैं तो ये 5 साल तक इफेक्टिव रहेगी। और इसमें कितना लेवोनोजेस्ट्रॉल होता है तो 52 mg।
पर डे आपसे पूछा जाता है, क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि जो मिरेना में लेवोनोजेस्ट्रॉल है 52 mg है टोटल, पर डे कितना है, जो अप्रॉक्सीमेट पर डे कितना रिलीज करता है, तो 20 mg per day. ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से याद रखना है। मिरेना एक क्या है, IUD है जो कि 5 साल तक के लिए इफेक्टिव रहेगी, 5 साल तक लेवोनोजेस्ट्रॉल हार्मोन को रिलीज़ करेगी। एंड that इसमें टोटल 52 mg levonorgestrel रहेगा। बट यदि यहाँ पर आपको इनिशियली स्टार्टिंग डेज में पूछते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 20 mg per day के हिसाब से लेवोनोजेस्ट्रॉल को रिलीज़ करेगी। एंड लेवोनोजेस्ट्रॉल यदि 5 साल के बाद भी आप यदि इसको लगा के रखे हैं तो इसकी जो इफेक्टिवनेस है क्या होगा, वो तो कम होगी ही, साथ में कुछ साइड इफ़ेक्ट्स की बात करें तो इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। और IUD का जो मोस्ट कॉमन साइड इफ़ेक्ट पूछा जाता है वो क्या होता है, bleeding and pain. Next is mechanism of action of IUD is. तो इंट्रायूट्राइन डिवाइस का मोड ऑफ एक्शन और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है? Prevent the fertilization, prevent the ovulation, prevent the implantation या फिर स्पर्मिसाइडल। तो इंट्रायूट्राइन डिवाइस का जो मोड ऑफ एक्शन और मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो क्या है, तो वो होता है प्रिवेंट the fertilisation. तो स्पर्म और जो ओवा है उसके फर्टिलाइजेशन को क्या करना, प्रिवेंट करना, जिससे बेबी और जो प्रेगनेंसी है उसको कंसीव ना हो पाए। तो इसका जो मेन एक्शन पूछते हैं वो क्या है, वो prevent the fertilization. Next is third generation IUCD is. तो तीन थर्ड जनरेशन की फर्स्ट सेकंड थर्ड हार्मोनल, तो यहाँ पर थर्ड जनरेशन की जो IUCD है वो कौन सी है? ऑप्शन में है ML copper T 250, Mirena, copper T 380A, copper 7। तो यहाँ पर थर्ड जनरेशन IUCD पूछी है, तो यहाँ पर क्या है, मिरेना। मिरेना क्या है, कॉन्ट्रासेप्टिव हार्मोनल IUCD है और एक कौन सी जनरेशन की है, थर्ड जनरेशन। जितनी भी थर्ड जनरेशन IUCD होती हैं इनको क्या कहा जाता है, hormonal intrauterine contraceptive device. Next one is ideal candidate for IUCD includes all except. तो IUCD insert करने के लिए आइडियल कैंडिडेट सभी हैं बट किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में willing to check the thread, have a normal menstrual cycle, no history of pelvic inflammatory disease, who have a minimum of 2 children. तो IUCD के लिए एक आइडियल कैंडिडेट का मतलब है कि वो लगवा सकते हैं, IUCD insert करवा सकते हैं। एक्सेप्ट का मतलब है जो नहीं करवा सकते। ऑप्शन में है willing to check the thread, तो आइडियल कैंडिडेट में माने जाएंगे। Have a normal menstrual cycle, जिनके जो मेंसेस पीरियड है वो नॉर्मली आते हैं, जिनकी PID की कोई हिस्ट्री नहीं है क्योंकि IUCD उनमें कॉन्ट्राइंडिकेट होती है, जिनको पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिसीज या फिर कोई सर्वाइकल और PID infection हो। Who have a minimum of 2 children, तो ये बिल्कुल है जो आइडियल तो नहीं माने जाएंगे, इनको परमानेंट स्टरलाइजेशन की एडवाइस दी जाएगी। बट एक्सेप्ट करके क्वेश्चन पूछा है तो आपका आंसर होगा who have a minimum of 2 children.
और यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है कि जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है इनकी इफेक्टिवनेस के लिए जो इंडेक्स यूज़ होता है वो कौन सा है, तो वो है पर्ल इंडेक्स। एग्जाम में आता है, मैंने इसलिए आपको यहाँ पे बता दिया। और मैं एक चीज़ हर बार कहती हूँ आप सभी से कि जो भी लोग क्लास को देखते हैं वो क्लास को स्किप ना करें, क्योंकि कुछ चीज़ें यहाँ पे टाइप नहीं हो पाती हैं जो आपको स्क्रीन पे नहीं हो पाती हैं, तो आप पूरी क्लास को ज़रूर सुनें। तो IUCD और जितनी भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं इनकी इफेक्टिवनेस के लिए किस इंडेक्स से हम फाइंड आउट करेंगे, तो होगा पर्ल इंडेक्स कि कितने परसेंट हैं जो फेल हुए हैं IUCD और जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स हैं यूज़ की गई हैं। Next is mechanism of IUCD is all except. तो मोड ऑफ एक्शन IUCD के सभी हैं किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में increase cervical mucus, local foreign body like reaction, decrease diameter of the fallopian tube, make endometrium unfavourable for implantation. तो IUCD का जो हमने पढ़ा कि जो IUCD है उनका मेन मोड ऑफ एक्शन क्या होता है, फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट करना। इसके और अदर काम भी होंगे कि सर्वाइकल म्यूकस को क्या करना, इंक्रीज करना। जब IUCD insert की जाए तो ऐसा फील हो कि कोई local foreign body type reaction देखने को मिले। एंडोमेट्रियम को इस तरीके से बना देगी कि इम्प्लांटेशन है जो ना हो पाए, बट यहाँ पर जो डायमीटर है फैलोपियन ट्यूब का इसको कम नहीं कर पाएगी ये। तो आंसर होगा आपका C, decrease diameter of the fallopian tube. Next is true about IUCD is. तो इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस को लेके यहाँ पर सही पॉइंट कौन सा है? ऑप्शन में copper T 380A was introduced in the programme in 1992, Progestasert is third generation IUCD, copper T 380 is approved for use for a 5 maximum year, copper device have lower expulsion rate. तो कॉपर टी है जो यहाँ पर IUCD को लेके सही पॉइंट क्या है, तो वो है Progestasert is third generation IUCD। तो यहाँ पर जो हार्मोनल मेथड है IUCD की वो क्या है, प्रोजेस्टासर्ट, जो कि थर्ड जनरेशन IUCD है। और यहाँ पर कॉपर टी 380 10 ईयर के लिए इसकी इफेक्टिवनेस मानी जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पर true statement of Nova T. Nova T और हम इसको कह सकते हैं सहेली, नोवा टी है जो एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड ही है। तो यहाँ पर इसको लेके सही पॉइंट क्या है? ऑप्शन में है effectiveness for 10 years, silver core, more copper content या फिर मोर चांसेस ऑफ परफोरेशन। तो जो नोवा टी है इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस है, Nova T and copper T 200 दोनों सेम टाइप से रहेंगी, बट इसका जो ट्रू स्टेटमेंट है क्या है, वो है सिल्वर कोर। यहाँ पर ये देखिए, it's a similar to the copper T 200, जिसमें 200 mm स्क्वायर ऑफ कॉपर रहेगा। Nova T has a silver core to the copper wire. तो यहाँ पर ये देखिए सिल्वर कोर रहेगा और कॉपर वायर भी रहेगा।
एंड फ्लेक्सिबल आर्म्स होंगी, <coughs> सॉरी, लार्ज फ्लेक्सिबल लूप रहेगा बॉटम में जो कि सर्वाइकल परफोरेशन को प्रिवेंट करेगा। बट यहाँ पर कहा है कि 10 साल के लिए इफेक्टिव है, सिल्वर कोर है, मोर कॉपर कंटेंट है और मोर चांसेस ऑफ परफोरेशन। तो परफोरेशन के चांसेस, सर्वाइकल परफोरेशन के चांसेस भी कम है, कॉपर कंटेंट भी क्या है, कम है, बट सिल्वर कोर प्रेजेंट है। तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा, B. Next is all of the following are the advantage of third generation IUDs except. तो तीसरी जनरेशन की जो IUCD है उनके एडवांटेज सभी हैं किसी एक को छोड़कर। तो थर्ड जनरेशन क्या है, हार्मोनल इंट्रायूट्राइन डिवाइस है, जो ऑप्शन में high efficacy, low expulsion rate, long acting, low risk of ectopic pregnancy. तो एडवांटेज सभी हैं किसी एक को छोड़कर, तो वो low risk of ectopic pregnancy. चाहे कोई सी भी आप IUCD insert करवाते हैं यहाँ पर, तो third generation hormonal intrauterine device की बात हुई है, तो इसके एडवांटेज तो होंगे कि हाई इफेक्टिव रहेगी, एक्सपल्सन रेट भी कम होंगे और लंबे टाइम तक ये वर्क करेंगी, बट एक्टोपिक प्रेगनेंसी के रिस्क को ये कम नहीं कर पाएंगे और ज़्यादा कर पाएंगी। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा D. Next one is third generation IUCD acts by. तो तीसरे जनरेशन की जो IUCD है किस तरीके से काम करेंगी, strong anti fertility effect of metallic copper by alerting the composition of cervical mucus, hormonal effect on the mucosa of the endometrium, enhanced cellular response on the endometrium. तो जो थर्ड जनरेशन की इंट्रायूट्राइन कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस हैं किस तरीके से काम करती हैं, एक तो ये हार्मोनल हो गई जो कि एंडोमेट्रियम में जो म्यूकोसल लेयर है वहाँ पर अपना हार्मोनल इफेक्ट क्रिएट करेंगी, जिससे प्रेगनेंसी को और फर्टिलाइजेशन को प्रिवेंट किया जाएगा। थर्ड जनरेशन IUCD किस तरीके से काम करेंगे, hormonal effect on the mucosa of the endometrium. Next one is absolute contraindication of IUCD is. तो किस केस में हम है जो IUCD insert नहीं करेंगे, ऑप्शन में एनीमिया, डायबिटीज़, PID या फिर हेमरेज। तो एब्सोल्यूट का मतलब है कि किसी भी तरीके से हम रिस्क नहीं लेंगे, that means absolute, जो कि एक प्रॉपर तरीके से कहें कि ऐसे केस में हम IUCD insert कर ही नहीं सकते हैं, तो वो है यहाँ पर PID, pelvic inflammatory disease के केस में हम IUCD insert नहीं कर सकते हैं। Next is multi load device refers to. तो जो मल्टी लोड डिवाइस है किस जनरेशन की IUCD है, first generation, second generation, oral contraceptive pills या फिर बैरियर कॉन्ट्रासेप्टिव्स। जो मल्टी लोड डिवाइस है किस जनरेशन की है, सेकेंड जनरेशन की। बाकी अभी हमने पढ़ा जो मिरेना, नोवाटी, ये सब ये सब क्या है, हार्मोनल हो जाएंगी। बट यहाँ पर मल्टी लोड डिवाइस किसकी है, सेकेंड जनरेशन की। Next is most important question जो आपके हर एक एग्जाम में नर्सिंग में आता है वो है all are true about centchroman except. तो सेंट क्रोमैन एक क्या है, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है, तो इसको लेके सभी पॉइंट्स करेक्ट हैं, सही हैं, बट किसी एक को छोड़कर एक्सेप्ट है। ऑप्शन में यहाँ पर centchroman is a non steroidal contraceptive, centchroman has been developed in India, centchroman is useful for females with PCOD, the failure rate of centchroman is 1.83 to 2.84 per HWY। तो सेंटोक्रोमैन को लेके सभी पॉइंट्स बिल्कुल करेक्ट हैं, किसी एक को छोड़कर। तो यहाँ पर सेंटोक्रोमैन एक नॉन स्टेरॉइडल कॉन्ट्रासेप्टिव है, इंडिया में डेवलप की गई है, लेकिन ये इसकी जो फेलियर रेट है ये भी बिल्कुल करेक्ट बताए हैं, बट PCOD के केस में यूज़ नहीं की जाती, परमानेंट है और जो एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेट माना जाता है। तो यहाँ पर एक्सेप्ट क्वेश्चन था कि centchroman is useful for females with PCOD। तो सेंटोक्रोमैन जिसको हम छाया के नाम से जानते हैं, जो कि नॉन हार्मोनल पिल्स होंगी, यहाँ पर इसका डोज भी दिया हुआ है। छाया और centchroman is a non hormonal pill that needs to be taken twice a week for first 3 month. तो इसका डोज यदि एग्जाम में आता है तो आपको क्या करना है कि स्टार्टिंग के 3 महीने तक क्या करना है, वीक में 2 बार लेना है, and then after once a week, week में एक बार। स्टार्टिंग के 3 महीने तक क्या करना है आपको, हर हफ्ते में 2 टैबलेट लेनी है, बट जब 3 महीने कंप्लीट हो जाएं तो उसके बाद हर हफ्ते में एक टैबलेट लेनी है इसकी, छाया की और सेंटोक्रोमैन की। Next is if a woman was taking an oral contraceptive pill, then which of the following investigation would be related to the long term consumption of steroidal contraceptives? तो यदि कोई वुमेन लंबे टाइम से OCP pills ले रही है, then उसमें कौन से टेस्ट हैं जो करवाने पड़ेंगे कि जो स्टेरॉइडल कॉन्ट्रासेप्टिव में उसने यूज़ की हैं तो क्या इफेक्ट रहेंगे इसके। Liver function test, cervical pap smear, the wet smear of vaginal secretion for monilial endometrial biopsy. यहाँ पर फिर ऑप्शन है B, C and D, that means A option number B, C और डी, या फिर A C and D, A B and D, या फिर ए बी सी। जो टेस्ट यहाँ पे करवाए जाएंगे वो होंगे A, B and C, that means liver function test, cervical pap smear and wet smear of vaginal secretion for monilial antibody. तो यहाँ पर जो यदि लंबे टाइम से आप ले रहे हैं तो जितनी भी मेडिसिन लेंगे, LFT क्यों करवाएंगे, क्योंकि यहीं से इनका मेटाबॉलिज्म होगा, सर्वाइकल पैप स्मीयर होगा सर्विक्स कैंसर को फाइंड डायग्नोस करने के लिए, और जो वेजाइनल सीक्रेशन के लिए चेक किया जाएगा, वेट स्मीयर लिया जाएगा। तो यहाँ पर ये सभी टेस्ट है जो करवाए जाएंगे जो लॉन्ग टर्म से कंज्यूम कर रहे हैं steroidal contraceptives.
Next is besides pregnancy the oral contraceptive protects against all except. तो प्रेगनेंसी को छोड़ के ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स सभी से हमें प्रोटेक्ट करेंगी, बट किसी एक को छोड़कर। ऑप्शन में है fibroadenoma breast, iron deficiency anaemia, ovarian cancer या फिर हेपेटोसेलुलर एडिनोमा। तो प्रेगनेंसी को बिसाइड्स किया, that mean side में रखते हुए ये सभी से प्रोटेक्ट करेंगे हमें किसी एक को छोड़कर, तो वह हेपेटोसेलुलर एडिनोमा। प्रेगनेंसी के अलावा जो लॉन्ग टर्म से और जो OCP pills लेते हैं तो फाइब्रो एडिनोमा ब्रेस्ट कैंसर से बचाएंगे, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया से बचाएंगे, ओवेरियन कैंसर से, लेकिन ये हेपेटोसेलुलर एडिनोमा से हमें नहीं प्रोटेक्ट कर पाएंगे। Next one is how much ethinyl estradiol does the new low dose of oral contraceptive pill contain. तो इथेनॉइल एस्ट्रॉइडल है जो माइक्रोग्राम में डोज पूछा है, तो OCP में कितना रहता है, 20, 25, 30 या फिर 35 माइक्रोग्राम्स में यहाँ पर डोज है पूरा। तो ये कितना होता है, 20। कितना, 20। Next is which one of the following is not an absolute contraindication for oral contraceptive pills. तो एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन कौन सा नहीं OCP को लेके। ऑप्शन में है nursing mothers, cancer of breast, cardiac abnormalities, history of thromboembolism. तो एब्सोल्यूट कॉन्ट्राइंडिकेशन नहीं है तो वो है यहाँ पर कैंसर, जिनको ब्रेस्ट कैंसर है, कार्डियक एबनॉर्मलिटीज़ है और थ्रोम्बोएम्बोलिज्म की हिस्ट्री है, तो उनको हम OCP नहीं दे सकते हैं। बट यहाँ पर कहा है not an absolute, that means जिनको हम दे सकते हैं तो वो क्या है, नर्सिंग मदर और लैक्टेशनल मदर। एक क्वेश्चन और यहाँ पर आपका बनता है कि जो लैक्टेशनल मदर होती है, नर्सिंग मदर होती हैं, उनमें कौन सी ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स दे सकते हैं प्रेगनेंसी के लिए प्रिवेंट करने के लिए, तो वो होती है मिनी पिल्स। याद रखना है आपको, मिनी पिल्स हैं जो नर्सिंग मदर्स, लैक्टेशनल मदर होती हैं, उनको हमें दे सकते हैं। Next is Mala N oral contraceptive pills differs from Mala D in terms of. तो माला एन OCP माला डी से किस तरीके से डिफरेंट है? Norgestrel doses, estradiol doses, sold under social marketing scheme या फिर सप्लाइड फ्री ऑफ कॉस्ट। तो माला एन और माला डी दोनों में नॉर्जेस्ट्रॉल और एस्ट्रॉइडल डोज ये दोनों सेम होते हैं, बट यहाँ पर बात की जाती है सप्लाइड फ्री ऑफ कॉस्ट की। माला एन और माला डी के बीच का एक यही डिफरेंस है कि माला डी है जो क्या की जाती है, फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं मिलती, 2 या 3 रुपए में है जो मार्केट में भी अवेलेबल हो जाती है। नेक्स्ट है यहाँ पर a woman using combined OCP has the following non contraceptive benefit except. यदि कोई वुमेन कंबाइंड OCP ले रही है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स ले रही है, तो उसमें नॉन कॉन्ट्रासेप्टिव बेनिफिट्स मतलब कि प्रेगनेंसी को छोड़ के अदर कॉन्ट्रासेप्टिव बेनिफिट्स हैं, बट किसी एक को छोड़कर।
ऑप्शन में protection against PID, prevention of colorectal malignancy, protection against ovarian cancer, protection against cervical cancer. Non contraceptive का मतलब है फैमिली प्लानिंग मेथड का काम ये यहाँ पे नहीं कर रही है। बेनिफिट्स हैं लेकिन नॉन कॉन्ट्रासेप्टिव बेनिफिट हैं किसी एक को छोड़कर, तो वह protection against the cervical cancer, cervical cancer को क्या करेगी, ये प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे। Next is women on combined OCPs forgets taking them on two successive dose. Next line of management is. तो यदि कोई वुमेन OCP की दो डोज हैं जो अपने लेना भूल गई है तो नेक्स्ट मैनेजमेंट क्या होगा? ऑप्शन में continue next pill next day onwards, take 3 pills the next day then shift to 1 pill per day, shift to barrier method of contraception, take 2 pills each rest of the cycle. तो यहाँ पर कहा है कि नेक्स्ट लाइन मैनेजमेंट पूछा है, यदि दो टैबलेट दो डोज आप भूल गए हैं तो आपकी यहाँ पर प्रायोरिटी वाइज की बात करते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि नेक्स्ट पिल नेक्स्ट डे ले सकते हैं, लेकिन प्रायोरिटी वाइज की बात होती है उस एट प्रेजेंट टाइम में आप बैरियर मेथड्स को अपनाइए, then after है जो आपके डोज हैं आप उनको ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा C, shift to barrier method of contraception, then after आप जो OCP pills ले रहे हैं उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। Next is oral contraceptive cause. तो OCP क्या कॉज करेगा? Monilial vaginitis, pituitary vaginitis, cancer of uterus या फिर ओवेरियन सिस्ट। तो OCP क्या करेगा? मोनिलियल वेजाइनाइटिस को कॉज कर सकता है। Next and most important question जो एग्जाम में आता है प्रोवेरा को लेके, DMPA is an injectable contraceptive method, it can be given in every. तो DMPA जो डिपॉक्सी जो प्रोजेस्ट्रॉन एसीटेट है, तो इसमें क्या है इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड, एक ऐसी इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड आपसे पूछी जाती है तो क्या DMPA और अंतरा मार्केट में किस नाम से मिलेगी, प्रोवेरा या फिर अंतरा के नाम से। तो ये जो कि एक न्यू रिसेंट में ऐड की गई NHM जो फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम है उसके तहत ऐड की गई नई इंजेक्टेबल कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है DMPA, Provera और अंतरा। तो ये हर कितने महीने कितने साल में इंजेक्ट की जाती है? ऑप्शन में 3 मंथ, 2 मंथ, 1 मंथ या फिर 3 इयर्स। तो DMPA और अंतरा हर 3 महीने में है जो इंजेक्ट की जाती है इंट्रामस्कुलर रूट से, एवरी 3 मंथ में इसको इंजेक्ट किया जाता है। Next is which among the following is not a family planning commodity. तो इनमें से फैमिली प्लानिंग कमोडिटी में कौन सा पार्ट नहीं आएगा? Injectable contraceptive, condom, silver T, emergency contraceptive pills. तो फैमिली प्लानिंग कमोडिटी का पार्ट जो नहीं है यहाँ पर वो क्या है? Silver T. तो यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? C, silver T.
आज की क्लास के लिए इतने ही क्वेश्चन। तो नेक्स्ट इवनिंग में क्लास होगी, उसमें आपको जो कंटिन्यू सीरीज़ चल रही है 50 MCQs की सीरीज़ वो ऐड की जाएंगी इवनिंग में। तो I hope आपको आज की क्लास अच्छी लगी और आप लोग प्लीज़ कमेंट कीजिए एंड ऐप को डाउनलोड कीजिए कि आपको ऐप में भी किस तरीके की जो हमने 1 से लेके 12 और 13 तक सीरीज़ पढ़ी हैं वो आपको ऐप में अपडेट कर दी जाएंगी। कुछ टेक्निकल इशू के कारण वहाँ पर ऐड नहीं हो पा रही हैं, बट बहुत जल्दी वो भी ऐड कर दी जाएंगी। Thank you for watching us, bye bye.